Assalamualaikum welcome to student tube आज के इस लेक्टर में चप्टर फाइफ आइकॉम पार्ट वन बिजिसमेट बुखिशा है जमाल की चप्टर है लीनियर और कॉरिटिक एक्विशन कुष्यन है हमाई पास 5.84 असलम इंवेस्टेट रुपीज तो लैक 10,000 पार्ट इट 8% पर एनम एंड रेस्ट 6% पर एनम इफ दी एन्वेल इंकम फ्राम बोथ इंवेस्मेंट्स वर दे सेम फाइंड इंवेस्टेट एट इच रेट तो यहां पर असलम ने इंवेस्ट किये हैं दो लाग 10,000 उसमें से कुछ इसने 8% पर एनम के रिटर्न पर इंवेस्ट किये हैं और बाकी जो हैं वो इ करना है कि 8% पर इसने कितने पैसे डाले हैं और 6% पर कितने डाले हैं तो बहुत ही ज्यादा सिंपल है हम यहां पर करते हैं let x is equal to x is equal to amount that invested amount that invested at 8% अब देखें दो लाग 10,000 में से x क्या है 8% तो बाकी क्या होंगे 6% then so अब यह equation जो है is the amount invested at invested at 6% ठीक है so अब 8% और 6% हम नहीं लिखेंगे % है 100 से दिवाइट करके लिखेंगे तो यहां पर हो जाएगा 0.08 multiply by x is equal to 0.06 multiply होगा 2,10,000 minus x से ठीक है so 0.08 x हो गया is equal to इसको इसे multiply किया तो यह हो गया 12,600 minus और यह हो गया 0.14 x यह हो गया 12,600 यहां पर यह divide होंगे 12,600 divided by 0.14 तो answer आजाएगा 90,000 तो 8% पर जो पैसे invest किये थे एक्स वो क्या है 90,000 अब बाकी जो है वो है 2,10,000 minus x तो x किया है हमारे पास 90,000 minus किया तो हमारे पास किया आगया 1,20,000 so 90,000 and 1,20,000 जो है वो इसे invest किये है 8% पर है 90,000 and 6% पर है 1,20,000 तो यह था question उमीद करती हूँ कि आपको अच्छे समझ आ गया होगा मजीर exercises and questions के लिए चनल को कर दें subscribe and साथ ही अपने classmate and friends से share भी जरूर किया करें and for more you can visit our website www.studentyub.info Allah Hafiz